दोस्तों लास्ट की वीडियो में हमने देखा कि Floyd Warshall algorithm क्या होती है, उसका पूरा कॉन्सेप्ट जाना एंड कैसे उसको कोड में कन्वर्ट करना है, वो भी हमने अच्छे से देखा। आज की वीडियो में ना उसका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उसके कॉन्सेप्ट के ऊपर। ये उस मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं है कि भाई तुम्हें बस Floyd Warshall लगा दो और आंसर आ जाएगा। उसके कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है जिससे तुम्हें और क्लैरिटी मिल जाएगी और बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी सारी चीजें। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Luv एंड स्वागत है आपका कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कोर्स के एपिसोड 84 में। एंड फटाफट शुरू करते हैं। तो हमारा ये क्वेश्चन क्या है आज, ये कोडफोर्सेस का क्वेश्चन है। हमारा राउंड 179 का div 1 का बी क्वेश्चन है। तो मीडियम लेवल क्वेश्चन मान लो, div 1 का बी ठीक ठीक लेवल का क्वेश्चन होता है, इजी नहीं होता है। Div 2 बी काफी इजी होता है। तो div 1 B is okay okay question. तो क्या बोल रहा है यहाँ पे हमारे पास ना एक वेटेड डायरेक्टेड ग्राफ है consisting of n vertices. In graph any pair of distinct vertices has an edge between them in both directions. तो यहाँ पे बोल रहा है ग्राफ में दोनों डायरेक्शंस में एज है, बट डायरेक्टेड एज है तो बेसिकली दोनों वेट्स अलग हो सकते हैं, ए टू बी का वेट अलग होगा और बी टू ए का वेट अलग होगा, ठीक है। Greg loves playing with graph and now he has an invented a new game. The game consists of n steps. On the ith step, Greg removes vertex number xi from the graph. As Greg removes a vertex, he also removes all the edges that go in and out of that vertex. ठीक है, जैसे ही उसने कोई एक वर्टेक्स रिमूव करी उसके रिलेटेड सारी एजेस भी रिमूव कर दी। Before executing each step, Greg wants to know the sum of lengths of the shortest paths between all the pairs of remaining vertices. The shortest path can go through any remaining vertex. In other words, if we assume DIVU is the shortest path between vertices V and U in the graph that formed before deleting the vertex xi, then Greg wants to know the value of the following sum. ठीक है, तो इस सम की वैल्यू चाहिए। तो बेसिकली क्या बोल रहे हैं, वर्टेक्स को डिलीट किया उसने, ith vertex को डिलीट किया, अब उस ith vertex के सारे एजेस भी डिलीट हो जाएंगे। तो क्या बोल रहा है, उस पॉइंट पे जितने भी ग्राफ के शॉर्टेस्ट पाथ होंगे ना सारे के सारे, उनका मेरे को सम चाहिए। तो ये वो चीज बोल रहा है। तो ये इस चीज में Floyd Warshall algorithm लगेगी। अब देखो क्वेश्चन पढ़ के तो काफी कोई आइडिया ही नहीं लगता है जनरली के अगर तुमने ऊपर ऊपर से Floyd Warshall algorithm पढ़ी है कि अगर तुम्हें पता है कि अच्छा यार एक बाहर के का लूप होता है, अंदर आई जे के दो लूप होते हैं और सिंपल हमारा डिस्टेंस ऑफ आई जे आ जाता है, ठीक है। अगर वो सिंपल वैसे तुमने पढ़ा है तो कभी तुम्हें आइडिया लगेगा कि भाई Floyd Warshall लगना है, बट अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट पता है तो पहली चीज तुम्हें कहाँ पे स्ट्राइक करेगा कि Floyd Warshall लग सकता है। पहली चीज कि यहाँ पे शॉर्टेस्ट पाथ यहाँ पे हर एक पेयर के बीच में चाहिए, shortest path between all pairs of the remaining vertices. ये पहला तुम्हें स्ट्राइक होना चाहिए कि भाई यहाँ पे Floyd Warshall लग सकता है। अब दूसरा स्ट्राइक कहाँ पे कर सकता है कि ये Floyd Warshall लग सकता है, on the ith step Greg removes vertex number x of i, ठीक है। तो यहाँ पे एक वर्टेक्स को रिमूव किया जा रहा है, इससे एक स्ट्राइक हो सकता है, क्योंकि हमने Floyd Warshall में क्या पढ़ा था कि हम वर्टिसेस को ऐड करते हैं, हम वर्टिसेस को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। पहले हमने वन लेवल में हम क्या बोलते हैं कि सिर्फ वन वर्टेक्स के थ्रू शॉर्टेस्ट पाथ जा सकता है। सेकंड लेवल पे हम क्या बोलते हैं कि भाई वन और टू के थ्रू शॉर्टेस्ट पाथ जा सकता है। थर्ड लेवल पे हम क्या बोलते हैं कि वन टू थ्री के थ्रू शॉर्टेस्ट पाथ जा सकता है ना, यही बोलते हैं ना। तो वो हम लेवल्स ऐड करते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि लेवल्स को डिक्रीज करते जाओ और बाकी हमारे ग्राफ का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का सम क्या होगा वो पूछ रहा है। तो यहाँ पे हमारा इनपुट कैसे कि ये टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स है, ये नंबर ऑफ वर्टिसेस हैं, तो ये हमारी एजेस हैं, ये हमारी एजेस के वेट्स हैं कि ये जीरो जीरो वेट है और यहाँ पे ये वन से टू का वेट हो गया और ये टू से वन का वेट हो गया, ठीक है। और यहाँ पे, और यहाँ पे ये वन और टू क्या दिए गए कि डिलीशन का जो हमारा ऑर्डर है, वर्टिसेस रिमूव कर रहे हैं ना हम, तो हम किस ऑर्डर में रिमूव करेंगे, तो पहले वन को रिमूव करेंगे फिर टू को रिमूव करेंगे। इस नीचे वाले ग्राफ में पहले फोर वर्टेक्स को रिमूव किया, फिर वन वर्टेक्स को रिमूव किया, फिर टू वर्टेक्स को रिमूव किया, फिर थ्री वर्टेक्स को रिमूव किया, है ना। तो अगर हम रिमूव करते जाएं तो उसके बाद हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या निकलेगा पूरे ग्राफ का, अगर इस वर्टेक्स के एजेस को रिमूव कर दें। तो ये हमारी एक इनपुट है कि यहाँ पे क्या बोला, ये, ये हमारा वन है, ये टू है और ये भी हमारा वन है और ये टू है, ठीक है। ये हमारी मैट्रिक्स है। तो बोल रहा है कि वन से टू का जो डिस्टेंस है हमारा ये फाइव है और यहाँ से टू से वन का जो डिस्टेंस है फोर है। और पहले वन को रिमूव कर दो, शॉर्टेस्ट पाथ निकाल लो सारे, और फिर टू को रिमूव कर दो और शॉर्टेस्ट पाथ निकाल लो सारे, और वो सम हमें प्रिंट करने हैं सारे शॉर्टेस्ट पाथ के। हमारा फ्लॉयड वॉर्शल एल्गोरिथम से अगर हम निकालते कि लाइक शॉर्टेस्ट पाथ अगर हमें ऐड करना है तो हम क्या करते हैं यहाँ पे कि पहले वन वर्टेक्स को इंक्लूड कर लो, वन वर्टेक्स को इंक्लूड किया, फिर हमने सारे शॉर्टेस्ट पाथ निकाले, फिर टू वर्टेक्स को हम इंक्लूड करते हैं, शॉर्टेस्ट पाथ निकालते हैं। अगर यहाँ पे मैं क्या बोलूँ कि ये जो हमारा डिलीशन का ऑर्डर है, ये जो हमारा डिलीट के ऑर्डर में हो रहा है, पहले वन को डिलीट करो फिर टू को डिलीट करो, तो बेसिकली मतलब क्या है, जैसे जैसे वर्टिसेस रिमूव होती जाएंगी, पहले वन रिमूव हुआ फिर टू रिमूव हुआ, तो ग्राफ में नंबर ऑफ वर्टिसेस कम होती जा रही है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर हम ऐसे ऐसे फ्लॉयड वॉर्शल लगा दे तो वो सेम चीज नहीं है। तो अगर मैं यहां से फ्लॉयड वॉर्शल लगाऊं कि भाई अगर मैं टू को पहले इंक्लूड कर लिया, टू को अगर मैंने अभी ग्राफ में कोई इंक्लूडेड नहीं है वर्टेक्स, एंड में क्या होगा, सारे वर्टिसेस रिमूव करने के बाद क्या होगा कि कोई भी वर्टेक्स नहीं होगी, वो हमारी एंड स्टेट है जो हमारी फ्लॉयड वॉर्शल की स्टार्टिंग स्टेट है फ्लॉयड वॉर्शल की। अब उसके बाद अगर मैंने सिर्फ टू वर्टेक्स को इंक्लूड किया कि सिर्फ टू वर्टेक्स को इंक्लूड करते हैं और सारे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल लेते हैं, है ना, तो उसके बाद हमारा ये वाला आंसर आ जाएगा, मिल जाएगा कि ये अगर इस पॉइंट पे हमारा आंसर क्या होगा कि सिर्फ टू वर्टेक्स और उसके आगे वाले वर्टेक्स इंक्लूडेड होने चाहिए, है ना। तो यहां से आते आते फ्लॉयड वॉर्शल वो इंक्लूडेड होंगे। उसके बाद हमने वन को इंक्लूड किया, अब वन और टू दोनों इंक्लूडेड है, तो इसका आंसर क्या होगा वन को रिमूव करने से पहले का, कि हमने सिर्फ वन और टू को लेना है और बाकी उसके जो इधर है उनको नहीं लेना है। तो यहाँ पे एक और एग्जांपल देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये जो सेकंड एग्जांपल है, यहाँ पे तुम देख रहे हो कि फोर वन टू थ्री, तो बेसिकली बोल क्या रहा है कि फोर को रिमूव करना है, फिर वन को रिमूव करना है, फिर टू को रिमूव करना है, फिर थ्री को रिमूव करना है। मैं क्या बोल रहा हूं कि फ्लॉयड वॉर्शल के थ्रू हम क्या बोलेंगे कि पहले थ्री को हम थ्री से लेके हम डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेंगे सारे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, फिर हमारा ये लेवल वन हो गया, के is equal to one जो हम करते थे ना फ्लॉयड वॉर्शल में, ये हमारा लेवल वन हो गया। के is equal to to का हम क्या बोलेंगे कि टू और थ्री को इंक्लूड कर लिया, टू और थ्री को इंक्लूड कर लिया और उसके थ्रू हमारे सारे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल लेंगे। फिर हम क्या बोलेंगे वन टू थ्री को इंक्लूड कर लिया तो हम उसके थ्रू शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल लेंगे। फिर हमने वन टू थ्री फोर को इंक्लूड कर लिया, फिर हम उसके थ्रू शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालेंगे। तो बेसिकली क्योंकि हमारा डिलीशन का ऑर्डर ये है तो डिलीशन का ऑर्डर मतलब क्या है कि अगर फोर वन रिमूव हो चुका है तो बेसिकली रिमेनिंग ये है ना तो हम इस रिमेनिंग के लिए फ्लॉयड वॉर्शल इस डायरेक्शन में लगा सकते हैं। डिलीशन इस डायरेक्शन में है कि हम एजेस रिमूव कर रहे हैं बट हम फ्लॉयड वॉर्शल ऐसे लगा के आंसर कंप्यूट कर सकते हैं कि हम एजेस ऐड करते हैं। आंसर निकालने के लिए हम एजेस ऐड करेंगे, ना कि रिमूव करेंगे। तो ये उल्टा चलाएंगे यहाँ पे। तो ये हमारा क्वेश्चन का मेन कॉन्सेप्ट है कि हम कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली जो भी हमारा डिलीशन का ऑर्डर दिया गया है उसके रिवर्स ऑर्डर में हम क्या करेंगे, फ्लॉयड वॉर्शल लगाएंगे। एंड हम जनरली फ्लॉयड वॉर्शल क्या लगाते हैं कि पहले वन को इंक्लूड किया, फिर k is equal to two level पे वन टू को इंक्लूड करेंगे, है ना। K is equal to three level पे हम क्या बोलेंगे, वन टू थ्री को इंक्लूड कर लिया। बट यहाँ पे क्या हम बोल रहे हैं, जो भी हमारा डिलीशन ऑर्डर है तो यहाँ पे उसके रिवर्स वाली वर्टिसेस ही ऐड करेंगे, वन को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो k is equal to one level पे हम थ्री को इंक्लूड करेंगे, k is equal to two level पे हम टू और थ्री को इंक्लूड करेंगे। उससे फर्क थोड़े पड़ता है कि वो जो हम लेवल्स की हमने बात करी थी कि पहले वन को इंक्लूड करो, पहले टू को इंक्लूड करो, वो उससे कोई कोई थोड़े फर्क पड़ता है। अगर तुमने फ्लॉयड वॉर्शल की एल्गोरिथम की जो मेरी लास्ट वीडियो तुमने देखी है तो उसमें तुम्हें समझ आ जाएगा कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस ऑर्डर में तुम इंक्लूड कर सकते हो। हमें क्या करना है, बेसिकली एक वर्टिसेस को इंक्लूड करते जाना है ताकि शॉर्टेस्ट पाथ कंप्यूट होता जाए। तो यहाँ पे हम इसको क्वेश्चन को कोड में देखते हैं। तो हमारे कोड में इनपुट तो सिंपल है, यहाँ पे एक एन होगा और यहाँ पे फिर एक एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स होगी और यहाँ पे एन साइज का एरे होगा जो हमारा डिलीशन ऑर्डर है। तो यहाँ पे सबसे पहले एन का इनपुट ले लेते हैं और यहाँ पे हमें इन्फिनिटी डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें बोला गया कि हर दो वर्टिसेस के बीच में एज हमारी एग्जिस्ट करेगी करेगी क्योंकि हमें पूरा वेट वाला मैट्रिक्स दिया गया है। तो बेसिकली एज एग्जिस्ट करेगी करेगी हमारी। तो ये हमारा हो गया। और यहाँ पे इसको लॉन्ग लॉन्ग ले लेते हैं क्योंकि यहाँ पे जब हमारा सम करेंगे ना सारे डिस्टेंसेस का तो वो काफी बड़ा हो जाएगा। यहाँ पे हमारा 500 वर्टिसेस हैं, ठीक है, और हमारा वेट्स का जो वैल्यू है वो टेन टू पर फाइव है, तो हमारे टोटल काफी ज्यादा हो सकता है नेट जो वेट होगा डिस्टेंस का जब हम कंप्यूट करेंगे पूरा, तो ये हमारा काफी ज्यादा हो सकता है। तो इसको लॉन्ग लॉन्ग ले लेते हैं वैल्यूज को। और यहाँ पे एक नीचे बस हमें एक वेक्टर लेना है। वेक्टर हमारा क्या है, डिलीशन ऑर्डर। डिलीशन ऑर्डर ये हमारा एन साइज का वेक्टर होगा, इसको नाम को छोटा कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा डिलीशन ऑर्डर ऑफ आई हमने कंप्यूट कर लिया, ठीक है, डिलीशन ऑर्डर ऑफ आई हमने कंप्यूट कर लिया, ये हो गया हमारा। अब हमें क्या करना है, अब हमें उल्टा उल्टा फ्लॉयड वॉर्शल लगाना है कि जो डिलीशन ऑर्डर में लास्ट नोड है वो लास्ट नोड में जब हम जाएंगे तो बेसिकली सारी की सारी वर्टिसेस रिमूव हो चुकी हैं, तो बेसिकली उल्टा जा रही है, तो बेसिकली वो ऐड हो रही है ना वर्टिसेस, तो हम लास्ट वर्टेक्स को पहले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, रिवर्स ऑर्डर में इसको पहले रिवर्स ही कर देते हैं। ये जो हमारा डिलीशन है इसको वेक्टर को रिवर्स कर देते हैं, यहाँ पे reverse dot begin dot end. और अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपल हम फ्लॉयड वॉर्शल लगा देंगे। तो हम क्या लेवल वाइज जाएंगे, हमारा पहला लेवल क्या है, k is equal to zero से के लेस देन एन, ठीक है, k is equal to zero से k less than n, one से लेके इक्वल टू एन तक क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे डिलीशन ऑर्डर है हमारा जीरो बेस्ड है ना। तो बेसिकली लेवल क्या है कि पहली वैल्यू दूसरी वैल्यू, फिर मतलब कि पहले डिलीशन ऑर्डर ऑफ जीरो को इंक्लूड करना है वर्टेक्स को। तो बेसिकली हमारा लेवल वन क्या होगा, हमारा लेवल वन होगा कि डिलीशन ऑर्डर ऑफ जीरो को इंक्लूड करना है। लेवल टू क्या होगा, डिलीशन ऑर्डर ऑफ टू को इंक्लूड करना है ना, उस वर्टेक्स को इंक्लूड करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जीरो से, तो यहाँ पे जीरो लेवल मतलब वन लेवल हो गया। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, इंट के अंडरस्कोर we. तो बेसिकली के एथ लेवल पे जो वर्टेक्स है उसको हम बोल सकते हैं डिलीशन ऑर्डर ऑफ के।
अब यहाँ पे क्या करना है, इस वर्टेक्स के लिए सारे जो डिस्टेंसेज हैं आई टू जे के, वो सारे के सारे मिनिमाइज कर दो। तो यहाँ पे बस दो फॉर लूप लगा देंगे, तो ये दो हमारे फॉर लूप लग गए। और यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, नया डिस्टेंस क्या होगा हमारा, int new distance is equal to distance of हमारा के अंडरस्कोर आई से लेके के अंडरस्कोर we तक का और के अंडरस्कोर we से लेके हमारा जे तक का डिस्टेंस, उसको ऐड कर देंगे। और इस डिस्टेंस को लॉन्ग लॉन्ग कर देते हैं क्योंकि हमारे ये वैल्यूज बड़ी हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया हमारा, यहाँ पे distance of I J is equal to क्या बोल देंगे, minimum of current distance of I J and हमारा न्यू डिस्टेंस। ये हो गया हमारा डिस्टेंस ऑफ आई जे के वैल्यू। तो ये हमारा फ्लॉयड वॉर्शल लग गया। अब हर लेवल पे हमें निकालना क्या है, हर लेवल पे हमें बेसिकली आंसर क्या निकालना है कि एक वेक्टर आंसर होगा हमारा। तो ये हमारा आंसर क्या है बेसिकली कि ये इसमें हम स्टोर करेंगे सम ऑफ शॉर्टेस्ट डिस्टेंसेस। हमें यही करना ना, सम ऑफ सारे के सारे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस स्टोर करने हैं। अब हमारे ग्राफ में क्या है कि अभी यहाँ पे के अंडरस्कोर we vertex डल गई है, ठीक है, पहले जितनी भी डली हो अब के अंडरस्कोर we डल गई है। तो हमारी क्या हमने करना क्या है कि हमें सारे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने हैं, जितनी भी वर्टिसेस अभी तक डली है ना उनके, सिर्फ उनके शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का सम लेना है। तो वो हम कैसे निकालेंगे कि हमारा फॉर लूप कैसे लगेगा, for int I is equal to zero, I less than equal to K, कि हमने हम यहाँ तक अभी के वर्टिसेस को इंक्लूड किया, जीरो से लेके के तक इंक्लूड कर लिया, जीरो से लेके के तक इंक्लूड कर लिया, प्लस प्लस के। तो हमारी इंक्लूडेड वर्टिसेस कौन सी है, हमारी इंक्लूडेड वर्टिसेस कौन सी है यहाँ पे, deletion order of zero, deletion order of one, deletion order of two, up till deletion order of K. तो सिर्फ उन्हीं के डिस्टेंसेस को ऐड करना है। तो यहाँ पे हमारे दो फॉर लूप तो लगेंगे कि लेट्स ये हमारा एक पहला फॉर लूप हो गया है ना डिस्टेंसेस कैलकुलेट करने के लिए, और ये हमारा दूसरा फॉर लूप हो गया। बट यहाँ पे सम में हम ऐड क्या करेंगे, हमारा ये जो इंट सम, यहाँ पे हमारा लॉन्ग लॉन्ग सम हम कर देते हैं। तो यहाँ पे हम सम में क्या ऐड करेंगे, sum plus is equal to distance of deletion order of I, ये जो आईथ वर्टेक्स है, है ना, के हमने जीरो से लेके के तक वर्टिसेस इंक्लूड किए हैं, जीरो से लेके के तक वर्टिसेस इंक्लूड किए हैं। तो जीरो आईथ वर्टेक्स कौन सी होगी, डिलीशन ऑर्डर ऑफ आई वाली, और यहाँ पे जेथ वर्टेक्स कौन सी होगी, डिलीशन ऑर्डर ऑफ जे वाली। तो वो सिर्फ जो वर्टिसेस इंक्लूड किए हैं सिर्फ उसी का डिस्टेंस हमने यहाँ पे सम में इंक्लूड किया है। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, answer dot push back, answer dot push back हम यहाँ पे कर देंगे सम। तो यहाँ पे हुआ क्या, बेसिकली हम सारी वर्टिसेस को ना ऐड करते गए हैं कि हमने पहले एक वर्टेक्स को ऐड किया जो हमारी डिलीशन ऑर्डर ऑफ आई होगी, है ना, फिर deletion order of one add किया और वो हम ऐड कर रहे हैं, बट डिलीशन ऑर्डर रिवर्स में है। तो बेसिकली रिवर्स में अगर हम देखेंगे तो वो रिमूव हो रही है, ठीक है, एडिशन हो रही है यहाँ से, बट यहाँ से रिमूवल हो रहा है कि रिमूव करते जाएंगे तो हमारा यही आंसर आता जाएगा। तो ये जो हमारा इसको जो आंसर एरे आया हमारा, इसको अगर रिवर्स कर देंगे, हमारा ये जो आंसर एरे आया इसको अगर हम रिवर्स कर देंगे तो हमारा एक्चुअल आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं प्रिंट कर दूं for auto value in answer C out value, तो ये हो गया हमारा। और यहाँ पे ये जो आंसर है ये भी लॉन्ग लॉन्ग हो सकता है, तो इसको लॉन्ग लॉन्ग कर देते हैं। तो ये हमारा बेसिक सा क्वेश्चन हो गया। यहाँ से इनपुट कॉपी कर लेते हैं हम। यहाँ पे हमारा एक गलती है कंपाइलेशन में, यहाँ पे जे आएगा और यहाँ पे आई। तो यहाँ पे हमारी थोड़ी सी कंपाइलेशन की गलतियाँ थी। यहाँ पे हमारी एक गलती थी, यहाँ पे एरे का नाम हमारा गलत था रिवर्स वाले फंक्शन में, और यहाँ पे ये जे is equal to zero से फॉर लूप हमारा चला हुआ था, ये जो J is equal to one से चलना है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे नाइन जीरो आ गया। तो एक दूसरा इनपुट भी ले लेते हैं, उसको भी कॉपी करके यहाँ पे कर लेते हैं, देख लेते हैं हमारा आंसर सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो हमारा आंसर आना चाहिए seventeen twenty three four zero four zero, हमारा twenty three four zero four zero आ गया। तो इसको सबमिट करके देख लेते हैं क्वेश्चन को।
तो हमारा ये क्वेश्चन तुम देख रहे हो एक्सेप्ट हो गया है। तो हमारा ये क्वेश्चन तुम देख रहे हो एक्सेप्ट हो गया हमारा, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक सा क्वेश्चन था जो हमारा उसके ऊपर बेस्ड है, फ्लॉयड वॉर्शल एल्गोरिथम के ऊपर। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कॉन्सेप्ट जानने के लिए। देखो अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना कि हम लेवल्स में वर्टिसेस को इंक्लूड कर रहे हो, तो तुम ये क्वेश्चन को सोच नहीं पाओगे पहले तो लॉजिक। अब सोच लो तो, तो इंप्लीमेंटेशन भी काफी ईजी है, बस तुम्हें लॉजिक क्लियर होना चाहिए माइंड में। तो I hope तुम्हें सारी चीजें समझ आ गई हो। कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। हो सकता है कि थोड़ा सा मतलब ऐसे लग रहा हो कि यार हल्का हल्का ना समझ आए, तो दोबारा एक बार वीडियो को देखो, समझो, क्योंकि ये चीजें थोड़ी दिमाग में जाने में टाइम लगता है। तो अगर कोई भी तुम्हें स्टिल डाउट है तो मुझे Discord में टैग करके पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो यहाँ तक अच्छे से देख लिया तो नीचे कमेंट सेक्शन में एक रेड हार्ट छोड़ देना, जिससे मुझे आइडिया लगेगा भाई तुमने वीडियो एंड तक देखा है। दोस्तों हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.